खबर के और रूप करेंगे कोरोना संक्रमन के बीच कोटा में मौजूद यूपी के हजारों कोचिंग छात्रों की घरवापसी के लिए यूपी से 250 बसे कल यहां आई थी और इसके बाद इन बसों से कोचिंग छात्रों को लेकर कोटा से यूपी रवानगी शुरू हो गई है इन बसों से यूपी जाने वाले कोचिंग छात्रों की स्क्रेनिंग की गई है वहीं बसों को भी सेनिटाइज किया गया है तो वहीं आज के हालातों के बारे में कोटा से पूरी जानकारी देंगे हमारे समभादता योगिंद्र महावर जी योगिंद्र कोटा में फेल्डर लगातार संक्रमेंट के बीच हजारा कोचिंग शारत कोटा में अभी भी मोजूद है ऐसे यूपी से 200 बसे कोटा पहुची थी जिसमें से 100 बसे यूपी के बच्छों को लेकर रात को रवाना हो गई थी कर्顧 के रहाना हो रही हैं ये बसे जाला बार लॉडिसित एक घ्राउन में खड़ी है पीछे देख सकतें आप पूरी की जो हैं वो पूरी बसे हैं और फूस्तूडन्स यहां पufen रहे हैं और लगातार एक के बाद एक बसो को यहाँ पे इसक्रेणिंग करके हैं उनको खाना देका है पानी की बोतल देका रवाना के जा रहा है क्योंकि गर्मी काफी तेज है लंबा सफर है बच्चे को किस तरह की परेशानी ना आए चातर किसी भी तरह से परेशान ना हो इसका भी पुरा ध्यान लगा जा रहा है दीरे दीरे यहां से जो बसे हैं वो रवाना हो रही है काफी सारी बसे यहां पर खड़ी हुई है सारी बसे यूपी की है संभावना ये भी जताए जारेगी कुछ बसे और आ सकती है लेकिन अभी कितनी आएगी इस बारे में कोई जानकारी नहीं है तो कही प्रशासन का भी धन्यवाद दे रहे हैं यहां पूरी छात्र मौजूद है, बस में मौजूद है, वो अपने खुशी चाहिज कर रहे हैं, किस तर ऐसे यहां पर जो प्रशासन लगातार, जो पूजिंग सस्ताने हैं, वो लगातार इन बच्चों को इन्हों के घर बेज रहे तो कहीं न कहीं, एक रहाच कोजिंग छात्रों को मिलती हूँ जरू नजर आ रही है, इस समय कैमरा परसन नारेंट सिंग के साथ योगेन महावर, A1 TV कोटा